सभी राज्यों की आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India Anganwadi news channel की आज दोपहर 12 बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। आज सबके लिए एक बड़ी खुशखबरी है आंगनबाड़ी बहनों, सहायिका बहनों और मिनी बहनों, आप सबके अलावा आप सबके परिवार में भी जो सदस्य हैं उन सबके भी आयुष्मान कार्ड बन सकते हैं, ऐसी जानकारियां निकल के आ रही हैं। हिंदुस्तान में ये आर्टिकल भी प्रकाशित हुआ है जहां पर ये बात कही जा रही है और इसको लेकर के उत्तर प्रदेश से ही एक आंगनबाड़ी बहन है जो कि उत्तर प्रदेश के झांसी जिले से आती हैं और इनका जो नाम है वो सुषमा देवी है। इन्होंने ऑल इंडिया को वो स्क्रीनशॉट भी जो कि हिंदुस्तान में जो खबर प्रकाशित की गई है वो भी भेजा है और नीचे लिख कर के भी भेजा है कि सुधांशु भैया आप बार बार बहनों को बता रहे हैं कि आयुष्मान कार्ड केवल आंगनबाड़ी बहनों का बनेगा, ऐसा नहीं है, बल्कि उनके पूरे परिवार का बनेगा। इसके लिए मैं एक पोस्ट जो है वो भेज रही हूँ। सुषमा देवी आंगनबाड़ी कार्यकर्ती बबीना से झांसी में पड़ता है, उत्तर प्रदेश से बहन आती हैं। तो आइए आप सबको भी दिखाते हैं। ये देखिएगा, आयुष्मान कार्ड को लेकर के हिंदुस्तान का एक ये लेख है जिसमें लिखा गया कि आयुष्मान भारत योजना नोडल अधिकारी डॉक्टर सतीश चंद्र नागर, इन्होंने बताया है कि एक पखवाड़े पूर्व शासनादेश आया। शासनादेश में जनपद में कार्यरत आंगनबाड़ी कार्यकर्ती, सहायिका और आशा बहुएं, इनके आयुष्मान कार्ड बनाने के निर्देश दिए गए हैं। शासनादेश के बाद विभागों ने इसका डाटा लिया जा रहा है, यानी विभागों से जो है इसका डाटा लिया जा रहा है। इसमें थोड़ा लिखने में इनसे मिसप्रिंट हुआ है। डाटा मिलते ही आंगनबाड़ी सहायिका और आशा बहू इनके परिवार के आयुष्मान कार्ड बनाए जाएंगे। योजना में कार्ड बनाने के साथ ही इनको भी पाँच लाख रुपए तक का निःशुल्क उपचार कराने की सुविधा मिल सकेगी। नोडल अधिकारी ने बताया है कि जिले में करीब सत्रह सौ आंगनबाड़ी और सहायिकाएं हैं, करीब अठारह सौ आशा बहुएं भी हैं। स्वास्थ्य विभाग की विभिन्न योजनाओं में ये सब सहयोग भी करते हैं। तो कुल मिलाकर के आप सबने अभी तक जो जाना है, एक राज्य से एक बहन थी जिनके वहां पर केवल आंगनबाड़ी बहन का ही बन रहा था, उनके परिवार के लोगों का उसमें शो नहीं कर रहा था और उनके स्टेट में बोला गया कि केवल उनका ही बनेगा, परिवार के लोगों का नहीं। उस आधार पर आप सबको पता है कि यही कहा जा रहा है अभी तक कि केवल आंगनबाड़ी सहायिका और मिनी उन्हीं बहनों का बनेगा, परिवार के लोगों का नहीं। लेकिन हिंदुस्तान के इस लेख के मुताबिक जो इसमें लिखा गया है, अगर ये सत्य है तो फिर सबका बनना चाहिए। अगर आने वाले समय में सबका परिवार का नहीं बनता तो समझ लेना कि ये जो खबर है हिंदुस्तान की, इसमें कितनी सच्चाई है, है कि नहीं है, कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद समझ जाएंगे कि कैसे क्या चीज़ें चलती हैं। लेकिन यहाँ पर कहना चाहेंगे, लिखित तौर पर किसी भी स्टेट में बहनों का केवल बनेगा, परिवार का भी बनेगा या परिवार का नहीं बनेगा, ऐसी कोई भी चीज़ें कहीं पर देखने को आधिकारिक रूप से या विभागीय आदेश स्वरूप देखने को नहीं मिली हैं। अगर मिल जाए, कहीं किसी के पास हो तो ऑल इंडिया को भेज दें, अगर नहीं है तो बस ये चर्चाएं ही आप समझ लो, जो भी चीज़ें हैं वो ऐसे ही बस निकल के आ रही हैं, बन सकता है या नहीं, इन चीज़ों की पुष्टि नहीं की जा सकती कि कार्यकर्ता का जो है उनके साथ परिवार का भी बन पाएगा या नहीं। अब हिंदुस्तान में लेख में है परिवार का भी बनेगा, तो देखना पड़ेगा भाई बनेगा कि नहीं, वो तो वक्त बताएगा बनेगा कि नहीं। आप सब बहनें जिन्होंने बनवा लिए हैं अभी हाल ही में, वो बहनें बताएं, आप बनवाने गई थी तो क्या आपके परिवार के अन्य लोगों के भी वहां पर शो कर रहे थे बनाने के लिए? अगर शो नहीं कर रहे हैं बनाने के लिए, केवल आपके ही शो कर रहे हैं बनाने के लिए, तो आप समझ जाओ फिर फिर बन पाएंगे या नहीं बन पाएंगे। और एक स्टेट से तो बहन ने कहा ही था कि उनके वहां केवल बहनों के बनेंगे, परिवार के लोगों के नहीं। तो अब इससे ज़्यादा हम और क्या कहें, हम सारी चीज़ों को बता देते हैं। जहां जिस भी स्टेट में जो चल रहा होता है, स्टेट का नाम, कौन बहन है उन्होंने भेजा वो भी, अब समझ आप लोगों की अलग-अलग है। अब विभाग से कोई लेटर आ जाए ऐसा जिसमें लिखा हो कि परिवार के सबके बनेंगे या बनने ही डायरेक्ट शुरू हो जाएं, परिवार के अन्य लोगों के नाम भी आने लग जाएं और उनका भी कार्ड अगर बन जाए, अगर ऐसा होने लगेगा तो बहनें स्वयं बताने लगेंगी, और अगर बनने लगता तो बहनें स्वयं भेजती। या हमारी यही बहन जिनका नाम है सुषमा देवी, कार्यकर्ती बहन है, बबीना झांसी से आती हैं, अगर ऐसा है बहन, अगर आपको मान लीजिए हिंदुस्तान के इस आर्टिकल पर पूरा भरोसा है, अगर ऐसा ही हो रहा है जैसा कि आपने कहा कि हम बार-बार बहनों को बता रहे हैं कि आयुष्मान कार्ड केवल बहनों का बनेगा, परिवार का नहीं, तो अगर ऐसा नहीं है, परिवार का भी बन रहा है, तो आपके परिवार में कितने लोग हैं वो अपना देख लें, और आपका भी हाल ही में बना है, आपके परिवार के लोगों का बना कि नहीं बना, क्या पाँच से या छह लोगों से कम लोग आपके परिवार में थे और अभी हाल ही में सबका बन गया? अगर बन रहे हैं तो अच्छी बात, नहीं तो आप सब बताएं। या बाकी के भाई बहन जिन्होंने अभी बनाया है या बनाया नहीं है, बनाओ और देखो क्या आलम है, बन रहे हैं कि नहीं पूरे परिवार के, या केवल हमारी बहनों के बन रहे हैं, खुद ही मालूम पड़ जाएगा। अब बाकी जिनके घर में छः सात आठ लोग हैं परिवार में, उनका तो पहले से ही बन रहा था, तो उनका बन जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं। मान लो आंगनबाड़ी बहन है और उनके परिवार में छः सात लोग हैं, या ज़्यादा हैं तो उन सबका तो बन ही रहा था, वो तो बन जाएगा। लेकिन अगर कम लोग हैं, तीन लोग हो, चार लोग हो तो बन पा रहा है तो हमें बताएं, तो हम समझ में हमारी आए। इधर बात करते हैं और भी जानकारी, जैसे कि मानदेय के विषय में कुछ बातें हैं। ये हमारे वीके गौतम भाई समाज सेवी हैं, ग्राम इनका भोलेपुर है, पोस्ट इनका फतेहगढ़ है, जिला इनका फर्रुखाबाद है, उत्तर प्रदेश से आते हैं। 18 तारीख को आज ही उन्होंने एक ये खत ऑल इंडिया चैनल के लिए लिख करके भेजा है। आइए सभी लोग मिलकर पढ़ते हैं। लिखा गया है, सेवा में माननीय Sudhanshu ji, all India Anganwadi news channel. माननीय सुधांशु जी, माननीय सर्वोच्च न्यायालय तथा माननीय उच्च न्यायालय के आदेश देने के बावजूद भी इस सरकार ने आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका के मानदेय को नहीं बढ़ाया। खासकर उत्तर प्रदेश में तो हद हो गई। केंद्र की भाजपा सरकार ने तो और ज़्यादा हद कर दी है। इतना कम मानदेय देते हुए इन्हें जरा सी भी शर्म नहीं आती। हमारी आंगनबाड़ी बहनें, सहायिका बहनें, इनकी संख्या लाखों में है। ये बहुत बड़ा वोट बैंक हैं। लगता है कि इतने बड़े वोट बैंक की इन्हें जरूरत ही नहीं है। यदि जरूरत होती तो यह सरकार मानदेय बढ़ा देती और माननीय कोर्ट का आदेश मान करके मानदेय बढ़ा देती, लेकिन मानदेय न बढ़ाकर इस सरकार ने घोर अन्याय किया है। एक तरफ केंद्र सरकार तथा राज्य सरकार के नियमित कर्मचारियों का वेतन बढ़ा दिया तथा बोनस भी दिया जाता है, लेकिन आंगनबाड़ी कार्यकर्ता और सहायिका इनका मानदेय नहीं बढ़ाया है। इस प्रकार घोर अन्याय किया जा रहा। उत्तर प्रदेश में तो सबसे कम मानदेय देकर तो अन्याय की हद ही पार कर दी। इस तरह से आप देखिएगा लोगों में नाराजगी है, आंगनबाड़ी बहनों के परिवार में भी चुनाव सर पर हैं। उत्तर प्रदेश सरकार को मानो जैसे कोई फर्क ही नहीं पड़ता। ऐसे में मानदेय वृद्धि को लेकर के भी लोग परेशान हैं। बहनों को जो सपने दिखाए सरकार ने 2017 में, उनको भी पूरा नहीं कर पाए। आज 2024 हो चुकी है और अभी तक नहीं कर पाए। वहीं दूसरी तरफ जो मानदेय मिलता है अल्प मानदेय, वो भी समय पर नहीं आता। फरवरी का मानदेय आज 18 मार्च हो चुकी है, बहनों के खातों में नहीं पहुंचा। 18 दिन लेट हो चुका, मानदेय अभी भी नहीं पहुंचा। अब आप समझ सकते हैं, और त्योहार सर पर है, होली आ चुकी है, मानदेय का कहीं उत्तर प्रदेश में अता पता दिखाई नहीं देता। इधर बात करते हैं यहां पर उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले की खंड शिक्षा अधिकारी लालगंज के हैं सुरेश कुमार सिंह जी, जिन्होंने एक एक कार्यालय से आदेश जारी किया। आज आज 18 तारीख को ब्लॉक स्तरीय हमारा आंगन हमारे बच्चे कार्यक्रम का आयोजन वहां पर किया जाएगा, जिसके बारे में ये लेटर है। आगे लिखा गया कि विषय है महानिदेशक स्कूल शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ के पत्रांक जो प्री प्राइमरी का है, हमारा आंगन हमारे बच्चे तेरह सत्तावन चार जो बारह फरवरी का लेटर, कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी प्रतापगढ़ के पत्रांक जो पंद्रह फरवरी का लेटर, हमारा आंगन हमारे बच्चे कार्यक्रम के आयोजन के लिए दिए गए निर्देश के अनुपालन में 18 मार्च को बीआरसी लालगंज पर आज 11 बजे से उक्त कार्यक्रम का आयोजन हो रहा है, जिसमें आप सभी लोग कोलोकेटेड विद्यालय से संचालित आंगनबाड़ी केंद्र की कार्यकर्ती सहित ससमय अपनी प्रतिभागिता अनिवार्य रूप से सुनिश्चित करें। तो आज 18 तारीख को हमारा आंगन हमारे बच्चे भी वहां हो रहा, जबकि आज निदेशालय से लेटर था, यूट्यूब सेशन का भी प्रोग्राम चल रहा, माता उन्मुखीकरण कार्यक्रम को लेकर के उस पर भी गोष्ठी हो रही है, यूट्यूब सेशन चल रहा है। तो आप बताओ बहनें, आखिर बेचारी कितने कितने कामों को एक बार में करें। अमरेश कुमारी बहन प्रतापगढ़ से, जिनके वहां से एक लेटर आया था। नीलम बहन हैं बलरामपुर से आती हैं, इनके वहां से उन्होंने लिखकर भेजा, भैया जी नमस्ते, भैया जी आप बताएं, हम आपसे थोड़ी जानकारी चाहते हैं। मैं जिला बलरामपुर से हूँ, नीलम श्रीवास्तव, आंगनबाड़ी कार्यकर्ती। मैंने समायोजन के लिए बलरामपुर से लखनऊ के लिए लेटर डाला था। तो भैया जी मेरे वार्ड की वैकेंसी खाली है, वहाँ भी आ, समय सीट है, और जब मैं डीपीओ ऑफिस गई तो वहाँ से उन्होंने कहा कि अभी दो और लोग अप्लाई किए हैं, अभी तुम्हारी सीट होल्ड पर है। भैया जी मुझे बताने की कृपा करें कि जब सीट होल्ड पर है तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ती की वैकेंसी निकल सकती है क्या उस वार्ड से? और भैया जी पहले हमको प्राथमिकता दी जाएगी या फिर आंगनबाड़ी कार्यकर्ती की नियुक्ति की जगह यानी नियुक्तियां की जाएंगी? तो देखो, वैसे तो पहले होना चाहिए था ट्रांसफ़र समायोजन, जैसे कि लेटर बार बार निदेशालय से आए हैं, बार बार जिलों के अधिकारियों को बोला भी गया है कि पहले समायोजन करा लिए जाएं और पहले जो सहायिकाओं से प्रमोशन थे आंगनबाड़ी पद पर वो करा लिए जाएं, जिन भी बहनों का जो है जो ये सब था मिनी से मेन उच्चीकृत कर रहे हैं वो कर लिए जाएं, क्योंकि उच्चीकृत होंगे तो वहाँ पर मेन बनेंगी कार्यकर्ता मिनी वाली, तो वहाँ पर सहायिका का पद खाली होगा, उस पर भी भर्ती निकाली जाएगी। तो ये सारे काम जितने भी थे वो समय से पहले होने थे भर्ती के। अब भर्तियां निकाल दी गई अगर है वहाँ पर, तो फिर ये काम कैसे हो पाएंगे? मुद्दा तो सही है आपका बिल्कुल। तो वैसे में विभागीय अधिकारी को ही जवाब देना चाहिए लिखित रूप में। क्या वो जवाब देंगे? आप चाहें तो इस बारे में लिखित रूप में मांगिए या आरटीआई लगा करके पूछिए निदेशालय से कि जो है हमारे यहाँ पर ऐसा सा सिस्टम है, क्या ये पहले होगा या वो पहले होगा, क्या चीज़ें हैं। तो देखो विभाग भाई लिखित रूप में क्या कहता, मौखिक रूप से तो अधिकारी बहुत कुछ कहेंगे, हम कुछ कहेंगे नियम के हिसाब से जो लेटर आए हैं वो कहेंगे ऐसा नहीं वैसा नहीं, तो लिखित में अगर वो दें कुछ तो कुछ बात बने। तो आप चाहें तो विभाग से लिखित में मांगे, डीएम से जो है प्रार्थना पत्र उनको दें समायोजन के लिए, उनसे कहें, और ज़्यादा हो तो निदेशालय से संपर्क कर लें। निदेशालय का नंबर वंबर कॉन्टैक्ट डिटेल आप गूगल पर भी सर्च कर सकती हैं।
आप डाल सकती हैं उत्तर प्रदेश जो है बाल विकास विभाग या यूपी ICDS कॉन्टैक्ट डिटेल, ऐसे डाल दीजिए, सब आ जाएगा। तो देख लेना एक बार अपने आप से भी। बाकी मेरा तो सुझाव कहना यही है कि पहले प्रमोशन जो है, पहले समायोजन, प्रमोशन और ये अब उच्चीकृत किए जाएं मिनी मेन, ये तीनों काम पहले थे भर्ती के, तो आपका भी जाहिर सी बात है पहले होना था। अब देखो यहाँ पर लिखा है एक ये सेवा में महोदय सविनय निवेदन है कि मैं कुमारी चांतारा पुत्री स्वर्गीय मूलचंद निवासी इक्यावन बटे चौवालीस तेलियरगंज प्रयागराज की निवासिनी हूँ, अनुसूचित जाति की निराश्रित महिला हूँ, मैं वरिष्ठता की श्रेणी में आती हूँ। आंगनबाड़ी केंद्र रसूलाबाद मल्लाही टोला शहर द्वितीय प्रयागराज आंगनबाड़ी के पद पर पाँच बारह दो हज़ार आठ से अब तक आंगनबाड़ी सहायिका के पद पर कार्यरत हूँ। अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी हूँ। मैंने अभ्यर्थी के आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के पद के लिए पंद्रह वर्ष सेवा के नाते मैंने जिला कार्यक्रम अधिकारी से बार बार पदोन्नति के लिए आवाज़ उठाई और मुझे बे जो है बेवजह परेशान किया जा रहा और कहीं न्याय नहीं मिल रहा, जिसके नाते मैं आपको पत्र लिखकर इच्छा मृत्यु की मांग करी। बताओ ये क्या मतलब मैटर ये लोग दे देते हैं। प्रमोशन के लिए ये सब चीज़ें लिखी गई हैं, हद है चीज़ों की। अतः आपसे निवेदन है कि अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी के नाते वरिष्ठ सहायिका सेवा को देखते हुए मेरे कन रसूलाबाद मल्लाही टोला तृतीय शहर द्वितीय प्रयागराज पर मेरी पदोन्नति करके मेरी जान बचाने की कृपा करें। फिर इस मामले में कोई सुझाव नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ऐसे लोगों को मैं सुझाव नहीं दे सकता जो कि यहाँ पर ऐसे जो है मैसेज अगर लिखते फिरेंगे कि यहाँ पर हम ये कर लेंगे, हम वो कर लेंगे, तो भाई हम क्या इनको सलाह दें। ये लोग तो उनका दिमाग तो उनको दूसरी जगह पर इनका लगा हुआ है। सलाह मांगो कोई उचित तो हम उचित सलाह दें। आपका जगह पर किसी और का लाभ मिल रहा हो, आपका हक छिन रहा हो, आपके हक के लिए हम आवाज़ उठा सकते हैं, लेकिन अगर आपकी सोच कुछ ऐसी बनी हुई है तो हम कुछ भी नहीं कह सकते। आपको जो सही लगे भाई फिर आप वो करें। हम इतना कह सकते हैं कि आप अपना आवेदन अपने विभाग को वहाँ पर सौंप दें, डीपीओ महोदय को सौंपे, वो नहीं सुन पा रहे तो डीएम महोदय को सौंप दें, इस तरह से उनको सौंप दें। लिखित में मांग लो कि मेरा क्यों नहीं हुआ, देखो लिखित में जवाब में वो क्या देते हैं। ये रास्ते हैं जो मैंने आपको बता दिए, बाकी मर्जी इनकी है, स्वयं से अपना भी कुछ समझ सकती हैं। अनुराधा फर्रुखाबाद से उन्होंने अपने वहाँ से ये आंगनबाड़ी कार्यकर्ती के रिक्त पदों की सूचना टाइप से सब भेजा है। इसमें देखो जहाँ पर जो पद खाली होते हैं कौन सी कैटेगरी के, उसी कैटेगरी के लोग भी देखो फार्म भरते हैं, फिर चाहे वो प्रमोशन का ही मामला क्यों ना हो, उसी टाइप के लोग प्रमोशन के लिए भी अप्लाई करते हैं। रीना रायबरेली से हैं, इन्होंने एक ये फ़ोटो भेजी थी, एक आंगनबाड़ी बहन है, उनका ये बेटा है, बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब ये कौन है, उनका नाम, उनके बेटे का और उनकी माता जी का, किसी का भी नाम नहीं लिखा, बस इतना लिखा ये आंगनबाड़ी बहन के बेटे हैं, सर्विस नई नई ज्वाइन हुई है, बहुत बहुत शुभकामनाएं भाई। नाम भी लिख देती तो अच्छी बात थी। उमा कानपुर देहात से हैं, उन्होंने अपने वहाँ से ये फ़ोटो भेजी है। और भी बहनें हैं, शशि शाहजहाँपुर से वहाँ से फ़ोटो आई है, और ये सरिता राजस्थान से हैं, उनके वहाँ से फ़ोटो आई है, मिथिलेश मुरादाबाद से हैं, इनके यहाँ से फ़ोटो आई है। और आज के इस वीडियो को यहीं रखते, धन्यवाद।